हेलो स्टुडेंट, वेलकम बेक टू तपोवन गुरूप अब स्कूल, इंगलीस मरियम, माइनेम बिंदू पंडिया, तोड़े आई एम टीज, स्टान्डर फिप, सब्जेक हिंदी में बच्चो हमारा चैप्टर है टैन, एक दिन की बात्सा, क्या है एक दिन की बात्सा, तो बच्चो मेंने पहले आपको स्टोरी एक्स्प्लेंड की है, की है न, हमारी स्टोरी बहुत अच्छी थी, आरिफ और सलिम की, जो एक दिन की बात्सा, अपने अब्बा से वो माकते हैं आजा दी, जैसे बड़ो जीते हैं, ऐसी तरह से उसको हुकुम चलाना है, ऐसे जीना ह ओके, तो हम स्टार्ट करते हैं, हम एक्सेसाइज, पहली क्या है, खाली स्थान भरो, हेडिंग लगाओ बच्चो, आप नॉट्बुक में पैन से आपको कंपलसरी लिखना है, खाली स्थान भरो, जैसे मैंने यहाँ ओप्शन आदत, मेज, नमाज, पाबन दिया और जान, यहाँ मैंने जो ओप्शन दिया है, इन में से आपको देखके, फिलिंग द ब्लैंक्स आपको लिखना है, फोर्ष्ट है, दोनों की मुसीबत में खाली जगा थी, क्या थी? जान, यहाँ लिखना है जान, दोनों गंटों बैटकर इन खाली जगाओं से बच निकलने की तरक की में सोचा करते हैं, कौन? आरिफ और सलीब, दोनों तरकिप सुनाज़ें, यह मुसीबत में, तो क्या लिखत? पाबंदिया, क्या लिखोगे? पाबंदिया, तीसरा है, दादी ने सुबह की खाली जगा पढ़ने के बाल दबाई खाना और बादा की पीना शुरू किया, उसने क्या किया, दादी ने, यहां लिखना है आपको आंसर में नमाज, क्या लिखना है? नमाज, चोथा है, अम्मी ने अपनी खाली जगा के अनुसार दार पिलाई, तो क्या लिखोगे यहां? आदत, क्या आदत? सलिम की आख खुली तो आपा नास्ते के लिए मेंज, यहां खाली जगा है, सजाए इन दोनों के उठने का इंतिजार कर रही थे, कर रहे यहां थे, ऐसे लिखना है, तो यहां आएगा मेंज, क्या लिखोगी मेंज? तो यहां से आपको देखके हमारे filling the blanks आपको ऐसे लिखना है आपकी notebook में, एक बार देख लो और आपकी mobile में pick ले लो उसका, ओके? उसके बाद हमारा दूसरा है question, नीचे दिये गए वाक्यों से सही और गलत का निसान लगाना है, हमारे जो यहां सही और गलत जो निसान है वो आपको लगाना है, ओके? तो हमारा दूसरा heading क्या है? क्या है बच्चों, यहां आपको देखना है, हमारा heading जो है, वो आपको देखके लगाना है, ओके? नीचे दिये गए वाक्यों से सही और गलत का निसान लगाओ, मखन वगरे हमारे सामने रखो, दलिया और दूद बिस्कीट इन सबको दे दो यह वाक्यों आपको टेक्सबुक में है अमारा, इन में से आपको पहचान ना है, यह वाक्यों है, सही है, गलत है, तो यहां मैंने सही बता है, तो आपको राइट लिखना है, अम्मी को गुसल खाने में जाते देखकर सब हस पड़े, और जैसे रोज सलिम को जबरदस्ती के हस्ते थे, के नहीं, तो यहां लिखना है रोज, क्या लिखना है, रोज आखिर अब्बा के लिए कितने कपड़े बनायो जाओगे राइट चोथा है रजिया जल मुझे पाच रुपे तो दे रजिया मुझे पाच रुपे तो दे क्या लिखना है यहाँ ए रख कलो रजिया मुझे पाच रुपे तो दो राइट तो राम तो राइट आज गुलाब जामबुन गाजर का हलवा और चावल पकाओ नहीं तो यहां लिखना है रॉंग तो ऐसे आपको राइट और रॉंग लिखना है अमारा तीसरा है नीचे दिये गए सब्दों के लिए मिलते जुलते और्थ वाले एक सब्द लिखो पाबंदी तो बाधा तक्रार तो जगड़ा तरकीब तो सुजाव खिद्मत सेवा इक्रार तो वादा यहाँ जो हमारे जो सब्द है उसके मिलते जुलते है तो उसके सामने आपको उसका और्थ लिखना है तो बच्चों आपको समझ में आए पहले हमारे रहे right और wrong और उसके निचे है निचे दिये गए सब्दों के मिलते जुलते और थवाले सब्द लिखो ओके आप एक बार देखलो और आपके mobile में उसका पी ले लो इसके बाद है हमारा निचे दिये गए प्रश्णों के उत्तर लिखो क्या है निचे दिये गए प्रश्णों के उत्तर लिखो हमारा फर्स है अब्बा ने कहा क्या सोचकर आरिप की बात मान ली अब्बा ने क्या सोचकर किसकी आरिप की बात मान ली तो आंसर में क्या लिखोगी? कि रोज सभी इन बच्चों पर हुख्म चलाते हैं क्यो ना एक दिन के लिए ए हख उन्हें भी दे दिया जाए? सही है बच्चों हमारी जो चैप्टर में स्टोरी है इन में से आपको है दोनों क्या है सुबत दोनों को बहुत रोक टोक होता है तो ए लोग सोचे है अब्बा ने सोचा एक दिन उसे भी दिया जाए जैसे बड़ों उसके पूरे अधिकार छिनते हैं तो आज वो एक दिन के लिए वो बड़े बन जाए और वो छोटे बन जाए दुसरा है कौनसी तरकिप से उनकी इच्छा पुरी हो गई तो आंसर है उन्होंने बड़ों की सभी अधिकार माग लिये थे और बड़ों के छोटे की तरह रहने के लिए कहा था जिस से उनकी इच्छा पुरी हो गई तो बच्चों हमारी स्टोरी भी वही है, आंसर भी आपको समझ में आ जाएगा ओके, हमारा तीसरा है, अम्मी के अधिकार किसने छिने छिन लिये गए जैसे उसकी अम्मी थी, किसके उसके अधिकार छिने तो आंसर है अभी के अधिकार आरिफ और सलिम ने छिन लिये थे किसने छिन लिये थे आरिफ और सलिम ने क्या किया था एक दिन की उसने क्या किया एक दिन की आजादी मागी क्या दोनों को एक दिन के लिए दोनों को बड़ों का बनना था बड़ो जैसे उसके उपर हुपम चलाते थे ऐसे दोनों को करना था और एक दिन की आजादी उसने अब्बाने परमीसन दे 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 चोथा है उन्होंने अम्मी को कौन-कौन से अधिकार चीने होगे आंसर है उन्होंने अम्मी से डाटने सुबह जल्दी उठने अपनी पसंद का खाना बनवाने कैसे अधिकार चीने होगे तो यहां आपको लिखना है उन्होंने अम्मी को कौन-कौन से अधिकार चीने कैसे उससे जो खाना बनाना जल्दी उठना या उठने के अपने पसंद के खाने बनाने के अधिकार चीने होगे पाच्वा है बात्सा रहत क्या होती है चर्चा करो हमारा चैप्टर का हेरिंग है एक दिन की बात्सा तो उसका क्या होता है उसके बारे में बताया है किसी सेत्र या राज्य या देश यादी पर सासन करे पूरे अधिकार जमाना तथा अपनी मन मर्जी करना उसो बाज़ा होते हैं तो बच्चों हम हमारी मन मर्जी चलाते हैं किसी को हुक्म करते हैं तो उससे हम क्या बलते हैं बाज़ा तो बच्चो ए रहे हमारे 5 क्वेस्टन, कितने है 5 और आपको ए नॉट्बुक में सुन्दर राइटिंग में आपको लिखना है, देख लो और आपके मोबैल में उसका पीक ले लो उसके बाद है दूसरा क्वेस्टन 6 कहानी में किन किन चीजों की तर्माल कहा गया है तो आंसर है कहानी में अंडे और मखन जैसी चीजों को तर्माल कहा गया है 7 इन चीजों के तुम क्या नाम देना चाहोगे सुजाओ तो आंसर में है इन चीजों को हम खाद्य परदार्ट का नाम देना चाहेंगे तो बच्चों ये रहे हमारे 7 आगे हुए 5, 6 और 7 पेस्टन आंसर है और आपको नॉट्बुक में कंट्यूरिट आप 7 तक तो आपको लिखना है हमारा 4 है प्रश्ण फोर पढ़ कर समझिये और लिखिये आपको पढ़ना है समझना है और लिखना है जैसे दर्ती तो आस्मान उठाना गीराता उपर नीचे सुरुआत अंत सहर तो गाव आपको ए सब्दत पहिचानना है और लिखना है यहाँ ब नीचे दिये गए मुहावरे का ओर्थ लिखो तो यहाँ आपको मुहावरे का only earth लिखना है आगे भी मैंने पहले पताया था आपको मुहावरे आएंगे उसके वाक्य प्रव्यव्यव्य आएंगे आपको only उसका और्थ लिखना है सिस जुकना, विनम्र होना, उंचे चड़ना, उन्नती करना मुह में पानी आना, खाने की इच्छा होना खुस्वू, खुस होना, प्रतिष्टा प्राप्त करना फुला न समाना, अंत्यन खुस होना सिस जुकना, विनम्र होना, उंचे चड़ना, उन्नती करना मुह में पानी आना, खाने की इच्छा होना खुस होना, प्रतिष्टा प्राप्त करना फुला न समाना, अंत्यन खुस होना तो बच्चो ए रहे हमारा मुहावरे का और यहां हमारी exercise पूरी होती है और आपको notebook में सुंदर writing में लिखना है Thank you